Good morning dear students. तो आज की हम इस वीडियो में जो CITS में हमारा एक सब्जेक्ट होता है Training Methodology, जिसको पहले हम P O T के नाम से जानते थे, Principal of Teaching, ठीक है। तो जो उसका फर्स्ट चैप्टर है role and responsibilities of an instructor, उसका जो हमारा एक टॉपिक है education & it's Types. तो इस वीडियो में हम education और उसके कितने प्रकार होते हैं उसके बारे में जानेंगे, ठीक है दोस्तों। तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिए और बीच में स्किप नहीं करना है। अगर आप स्किप करके देखेंगे तो चीज़ें समझ में नहीं आएगी। और मैं आपको ये लेक्चर जो होगा हमारा हिंदी में होगा और आपको आसानी से समझ में भी आएगा, ठीक है। तो बढ़ते हैं हम अपने इस टॉपिक की तरफ। तो आप देख सकते हैं शिक्षा। जब हम बात शिक्षा की करते हैं, शिक्षा का अगर हम संधि विच्छेद करें, सिक्स प्लस ए, यानी जो सिक्स धातु में हम ए प्रत्यय लगाते हैं तो तब जाके शिक्षा बनता है। सिक्स का अर्थ क्या होता है? सीखना और सिखाना। तो हम शिक्षा का जो शाब्दिक अर्थ है वो क्या है? सीखने व सिखाने वाली प्रक्रिया। शिक्षा शब्द को जो हम हैं अंग्रेजी में education बोलते हैं, और जो education है वो लैटिन भाषा के एजुकेटम शब्द से मिलके बना है। एजुकेटम शब्द हमारा ई तथा ड्यूको शब्द से मिलके बना है, और जो ई का अर्थ है यहाँ अंदर से, तथा जो ड्यूको है उसका अर्थ है आगे बढ़ना। तो हम कह सकते हैं जो education है उसका शाब्दिक अर्थ क्या है? अंदर से आगे बढ़ना, ठीक है। तो ये तो होगी हमारी जो शिक्षा है या education है उसका एक मीनिंग, ठीक है। लेकिन जो हमारे जो दार्शनिक हुए हैं या लेखक बोल लो हुए हैं, तो उन्होंने शिक्षा की अलग-अलग परिभाषा दी है, उसके बारे में हम देखते हैं। अरस्तु एक यूनान के महान दार्शनिक हुए हैं। वे कहते हैं स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मस्तिष्क का निर्माण करना ही शिक्षा है। क्या कहा उन्होंने कि स्वस्थ शरीर में जो स्वस्थ मस्तिष्क का निर्माण करना क्या है? हमारा शिक्षा है, ठीक है। और यूनान के ही दार्शनिक है प्लेटो, ये कहते हैं शारीरिक, मानसिक और बौद्धिक विकास की क्रिया ही शिक्षा है। क्या कहा इन्होंने? जो शारीरिक विकास हो रहा, मानसिक और बौद्धिक विकास होता है, उस, उसकी प्रक्रिया को ही हम शिक्षा बोलते हैं। ट्रो हुए हैं, ये कहते हैं शिक्षा नियंत्रित वातावरण में मानव विकास की क्रिया है। क्या कहते हैं? जो शिक्षा है वो नियंत्रित वातावरण में मानव विकास की क्रिया है, ठीक है। देखिए इसमें जो डियर स्टूडेंट शिक्षा को मतलब डिफाइन सेम वे में किया गया है, बस थोड़ा जो बताने का तरीका है वो सबने थोड़ा अलग अलग लिया है, ठीक है। तो अब हम बात करेंगे जो education है वो कितने टाइप्स का होता है उसके बारे में हम देखते हैं आगे, ठीक है। तो अब बात करते हैं हम टाइप्स ऑफ education, ठीक है। तो जो education होता है वो दो टाइप का होता है। हमारा एक फॉर्मल education होता है जिसको हम औपचारिक शिक्षा कहते हैं, एक इनफॉर्मल education होता है जिसको हम अनौपचारिक शिक्षा कहते हैं, ठीक है। जो फॉर्मल education है उसके बारे में देखते हैं, यानी औपचारिक शिक्षा के बारे में देखते हैं। औपचारिक शिक्षा शिक्षण संस्थानों, विद्यालयों तथा महाविद्यालयों द्वारा दी जाती है। इस प्रकार की शिक्षा के कुछ निश्चित उद्देश्य, वह शिक्षा जो सुचारू रूप से क्रमबद्ध ढंग से नियमपूर्वक प्रारंभ की जाए उसे औपचारिक शिक्षा कहते हैं, ठीक है। यानी हम सिंपली अगर बात करें जो हमारी फॉर्मल education होती है वो होती क्या है, जैसे हम स्कूल, कॉलेज या यूनिवर्सिटी या आई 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 I T या I T I या फिर पॉलिटेक्निक, हम कहीं पे एडमिशन लेते हैं, ठीक है, और वहाँ से हम शिक्षा ग्रहण करते हैं, वो हमारी क्या होती है, वो फॉर्मल education होती है, यानी औपचारिक शिक्षा होती है। अब बात करें हम इनफॉर्मल education की, जो अनौपचारिक शिक्षा, यानी अनौपचारिक शिक्षा समाज, माता पिता तथा निजी अनुभवों द्वारा आस पड़ोस एवं मित्रों और सामाजिक अनुक्रिया द्वारा अर्जित होती है। यानी अगर हम बिल्कुल सिंपल वर्डों में बात करें, जो हम अपने आसपास से सीखते हैं, ठीक है, जैसे माता पिता से हम कुछ सीख रहे हैं या फिर हम अपने दोस्तों से कुछ सीख रहे हैं, वो हमारी किसमें आएगी, वो इनफॉर्मल education में आएगी। इसको दोस्तों हम जो आगे फॉर्मल education और इनफॉर्मल education उसके बारे में डिफरेंस डिफ्रेंशिएट करेंगे तब और अच्छे से जानकारी मिलेगी इस बारे में, ठीक है। तो हम नेक्स्ट में क्या करेंगे, डिफ्रेंशिएट करेंगे किस किस को, फॉर्मल education और इनफॉर्मल education को, ठीक है। तो फॉर्मल education में क्या होता है, इसमें निश्चित पाठ्यक्रम, समय और नियम होते हैं। आपने देखा होगा, आप जब किसी भी आप टेंथ में हो या फिलहाल आपने CITS में एडमिशन लिया तो क्या है उसका एक सिलेबस है भाई, जो जहाँ पे आपने एडमिशन लिया है सिलेबस है ना, ठीक है, और समय भी है, एक साल में आपको कंप्लीट करना है और कुछ नियम भी होते हैं, ठीक है। लेकिन जो हमारी इनफॉर्मल education है उसमें क्या होता है, इसमें पाठ्यक्रम, समय व नियम की आवश्यकता नहीं होती। भाई हम अपने दोस्तों से बात कर रहे हैं किसी विषय को लेके, ना तो उसका कोई पाठ्यक्रम है, ना कोई उसका निश्चित टाइम है और ना कोई नियम है। अब दो मिनट पहले हम किसी और विषय पर बात कर रहे थे, दो मिनट बाद क्या पता हम किस टॉपिक पे बात करने लग जाए, ठीक है। तो दो नंबर दो पॉइंट देखिए, इस प्रकार की शिक्षा प्राप्त करने के लिए पाठशाला और शिक्षक की आवश्यकता होती है। भाई अगर आप फॉर्मल education चाहिए, आप CITS में एडमिशन लिया तो एक इंस्टीट्यूट है और वहाँ पे आपको पढ़ाने वाले टीचर है या इंस्ट्रक्टर है, ठीक है। लेकिन जो हमारी इनफॉर्मल education है उसमें क्या होता है, उसमें हमें न तो पाठशाला की आवश्यकता होती न शिक्षक की आवश्यकता होती। भाई कहीं पे बैठो, दो दोस्त बैठे, बैठ के बात करने लगे, जानकारी तो मिल रही है, ठीक है, लेकिन न तो उसमें हमें पाठशाला की आवश्यकता है न हमें शिक्षक की आवश्यकता है। नंबर थर्ड पॉइंट देखिए, शिक्षा के क्षेत्र का चुनाव किया जा सकता है, ठीक है। जो फॉर्मल education है हमारा, यानी औपचारिक शिक्षा, उसमें हम क्षेत्र का चुनाव कर सकते हैं। जैसे CITS में एडमिशन लिया आपने, CITS से पहले आप, आप किसी ने iti किया होगा, किसी ने डिप्लोमा या फिर बीटेक, तो आप डिफरेंट डिफरेंट जो आपका डिसिप्लिन है यानी ट्रेड है उसमें आप एडमिशन लेते हो। किसी ने इलेक्ट्रीशियन में लिया है, किसी ने फिटर में लिया है, किसी ने एमएमई में लिया है, तो सभी ने डिफरेंट डिफरेंट मतलब आप चुन सकते हैं आपको जो सा फील्ड चाहिए। लेकिन जो हमारा इनफॉर्मल education है उसमें ऐसा नहीं है, ठीक है। उसमें छः मतलब उसमें क्षेत्र चुनना जो है वो संभव ही नहीं है, ठीक है। अब बात करते हैं नंबर चार पॉइंट पे, इसमें निश्चित उद्देश्य तथा पाठ्यक्रम होता है। भाई आप CITS करने आए हो, CITS क्यों करा रहे? एक निश्चित उद्देश्य है कि आप एक इंस्ट्रक्टर आपको पढ़ाने, पढ़ाना कैसे है, कैसे इंस्ट्रक्ट करना है, कैसे डेमोन्स्ट्रेट करना है, इस बारे में पता लगेगा। और एक पाठ्यक्रम है। जबकि इनफॉर्मल education जो हमारा होता है इसमें कोई निश्चित उद्देश्य नहीं होता और पाठ्यक्रम भी नहीं होता। नंबर पाँच पॉइंट पे देखिए, यह शिक्षा प्रशिक्षित अध्यापकों द्वारा दी जाती है, इसलिए गलत या संदेहपूर्ण शिक्षा की संभावना नहीं होती। फॉर्मल education में होता क्या है भाई, आपको आप CITS करने गए हो, आपको जो इंस्ट्रक्टर वहाँ पे जानकारी दे रहे हैं तो उसमें संदेह करने की कोई ख़ास वो ही नहीं है कि उसमें जो वे आपको ज्ञान दे रहे हैं तो गलत होने का बहुत कम चांस है। ये मान लो आप कल आप CITS जब आपकी कंप्लीट होगी, आप जाके इंस्ट्रक्ट करोगे, बच्चे आप पे विश्वास करेंगे, ठीक है। उसके गलत गलत आप गलत पढ़ाओगे नहीं और गलत होने के चांस भी बहुत कम होते हैं, क्योंकि बच्चों को पता है कि सर अच्छा ही बता रहे हैं, ठीक है। लेकिन जब हम बात करते हैं इनफॉर्मल education में, किसी के मार्गदर्शन के बिना शिक्षा होने के संदेह व गलत होने की संभावना रहती है। जैसे हम किसी दोस्त से या किसी फैमिली में किसी से भी हम किसी चीज़ को लेकर मार्गदर्शन की बात करते हैं तो उसमें संदेह रहता है। संदेह क्योंकि संदेह इसलिए रहता है भाई जो नॉलेज होनी चाहिए उसका भी अभाव हो सकता है, ठीक है। तो उसमें संदेह रहता ही रहता है। अब नंबर छः पॉइंट पे बात करते हैं, सफल शिक्षा प्राप्त करने के बाद प्रमाण पत्र दिया जाता है। भाई जो हमारी फॉर्मल education है उसमें होता क्या है, आप CITS कर रहे हो या आप I T I करके आए हो, जब वो कंप्लीट हो गई तो आपको सर्टिफिकेट मिला है, ठीक है। लेकिन इनफॉर्मल education में क्या होता है, उसमें कोई ऐसा हमें सर्टिफिकेट नहीं मिलता, ठीक है दोस्तों। तो अब मेरे हिसाब से आपको फॉर्मल education और इनफॉर्मल education अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब हम बात करेंगे जो हमारी फॉर्मल education होती है वो कितने टाइप की होती है और उसके बारे में थोड़ा हम देखेंगे, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये जो आप देख रहे हैं फॉर्मल education, ठीक है। फॉर्मल education यानी औपचारिक शिक्षा, इसको हमने दो भागों में डिवाइड किया है, ठीक है। एक तो सामान्य विद्यालय शिक्षा यानी उसको एकेडमिक education हम बोल सकते हैं, दूसरी व्यवसायिक शिक्षा यानी वोकेशनल education, ठीक है। तो पहले एकेडमिक education पे हम बात करेंगे। मूलभूत विषयों का ज्ञान व्यक्ति के पूर्ण विकास के लिए आवश्यक होता है, जैसे भाषा शास्त्र, गणित, भूगोल, सामाजिक शास्त्र आदि। विद्यालय शिक्षा में प्रत्येक परीक्षार्थी को रहन सहन एवं भौगोलिक स्थितियाँ तथा अन्य देश विदेशों की जानकारी प्राप्त होती है। जो हम एकेडमिक education की बात करते हैं, एकेडमिक में हमारा क्या आता है, जैसे टेंथ ट्वेल्थ होगा वो हमारा एकेडमिक में आता है। उसमें हमें क्या होता है भाई, जो सामाजिक ज्ञान है, विज्ञान है, या भूगोल है, या इतिहास है, ठीक है, या फिर गणित है, उसकी हमें जानकारी मिलती है, ठीक है। लेकिन अब बात करेंगे हम वोकेशनल education की, ठीक है, क्योंकि जो हम I T I में पढ़ने पढ़ के आए हो वो किसमें आता है, वोकेशनल education में। तो हम सारा फोकस अब अपना वोकेशनल education पे करेंगे। वोकेशनल education का मतलब व्यावसायिक शिक्षा, ठीक है। सामान्य शिक्षा की अपेक्षा प्रशिक्षण की प्रणाली भिन्न होती है। सामान्य शिक्षा के उद्देश्य मनुष्य के सर्वांगीण विकास के लिए तथा उस शिक्षा के लिए नींव तैयार करना होता है, परंतु व्यवसाय परीक्षा का उद्देश्य विद्यार्थी का भविष्य बनाना, रोजी रोटी का साधन प्रदान करना होता है। तो इसका कहने का मतलब क्या है भाई, जो हमने एकेडमिक शिक्षा की वो सिर्फ नॉलेज के लिए है, लेकिन जो हम वोकेशनल education ले रहे हैं इसका मेन टारगेट किसको, भाई मेन टारगेट वोकेशनल education का ये है, जो हमारा स्टूडेंट है वो कल जाके उसको रोजी रोटी का साधन भाई रो अच्छे से रोजी रोटी उसको मिले, ठीक है। आगे बात करते हैं, मनुष्य के शारीरिक, बौद्धिक, नैतिक एवं सामाजिक गुणों का विकास करने का प्रयास सामान्य शिक्षा द्वारा किया जाता है। अगर व्यवसाय परीक्षण द्वारा व्यक्ति में हुनर, लगन को कार्यान्वित कर उन्हें दर्शाता या निपुणता लाने के लिए सिद्धांत द्वारा तकनीक पढ़ाई जाती है। तो इसमें क्या होता है, स्किल।
जो हमारा वोकेशनल education है, इस पर स्किल को फोकस किया जाता है, ठीक है, कि जो हमारा स्टूडेंट है वोकेशनल education जो है वो इसलिए होता है कि कल बच्चा जब सीखे तो अच्छे से मतलब कमा के करके कमा पाए और खा पाए अच्छे से, ठीक है। तो वोकेशनल education उस चीज़ पे फोकस करता है, ठीक है, यानी ये स्किल ओरिएंटेड होता है हमारा वोकेशनल education, ठीक है। तो थैंक यू दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें, और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। आपको मैं गारंटी देता हूँ पूरी P O T आपको यहीं पे लेक्चर वाइज और सिंपल लैंग्वेज में आप बता देना, हिंदी में ले लेके आना है, ये थोड़ी पीपीटी अच्छे से प्रिपेयर नहीं कर पाया मैं, लेकिन आप मुझे बता देना, मैं इसको और अच्छे से बढ़िया तरीके से तैयार करके लेके आऊँगा। ये बता देना हिंदी में अच्छा है या इंग्लिश में लेके आऊँ। और हाँ, जो हमारी नेक्स्ट क्लासेज आएगी उसमें मैं जैसे पढ़ाने के बाद पाँच मतलब पाँच दस क्वेश्चन हम डिस्कस भी किया करेंगे, मतलब उससे रिलेटेड, ठीक है। तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और दोस्तों के साथ शेयर करें। और जो ये हमारी पीपीटी है ये मैं टेलीग्राम ग्रुप पे डाल लूँगा, तो आप टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर लीजिए, उसका जो लिंक है वो नीचे मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, ठीक है दोस्तों। तो इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद दोस्तों।